Hello everyone, welcome to Jasvee's kitchen. आज हम बनाएंगे अरबी, कोलोकेशिया, घुइयाँ या फिर इसको टैरो रूट भी कहते हैं, उसकी Rasedar Sabzi बनाएंगे। गर्मियों की सब्ज़ी है, बहुत ही tasty बनती है, लेकिन साथ ही साथ ये न्यूट्रिएंट्स का भी खजाना है। I believe in homemade food is always good because it is hygienic, healthy, fresh and nutritious. तो चलिए फिर शुरू कर लेते हैं। ये अरबी को मैंने पहले हाथों पे तेल लगा के छीलना शुरू कर दिया है। आप नाइफ़ के साथ भी स्क्रेप कर सकते हैं या फिर पोटैटो पीलर के साथ भी इसको पील कर सकते हैं। ये मेरे पास 700 ग्राम अरबी है जिसको मैं पोटैटो पीलर के साथ छील करके रेडी कर लूँगी। ये बहुत ही वर्सेटाइल सब्जी है, इसके स्टार्टर के भी बनते हैं, इसकी मेल डिशेस भी बनती हैं। सूखी सब्जी की अगर आपको रेसिपी चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। इसमें बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, विटामिन ए, बी, सी और ई होते हैं और इसमें पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम सब होते हैं। तो ये गुणों का भी खजाना है। तो चलिए हम इसे ऐसे छील के टुकड़ों में कट कर लेते हैं। आप चाहें तो थोड़े मोटे राउंडल्स में कट कर लीजिए या फिर इनको अगर बहुत मोटी है तो बीच में एक स्लिट लगा के टुकड़ों में कट कर लीजिए, जैसे भी आपको अच्छे लगे। थोड़े मोटे कट करिएगा क्योंकि हम इसको प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं। तो फिर मैंने एक चम्मच नमक डाल के उसमें एक गिलास पानी डाल के हाथ से मिक्स करके उसको साइड पे रख देते हैं ताकि इसमें से जो लेस होती है ना वो एक्स्ट्रा स्टार्च की वजह से वो निकल जाए। तो अब हम इसकी तैयारी कर लेते हैं तड़के की। दो प्याज लिए हैं मीडियम, सात आठ कलियाँ लहसुन की हैं, दो इंच टुकड़ा अदरक का लिया है और दो हरी मिर्ची ली है, एक टमाटर बड़ा सा लिया है। सारी चीज़ों को तैयार कर लेते हैं। मैंने चॉपर में प्याज को स्लाइस करके अदरक और लहसुन डाल के चॉप कर लिया है। आप चाहें तो ग्रेट करके ले सकते हैं या फिर हाथ से भी आप चॉप करके, बारीक चॉप करके ले सकते हैं। तो एक कुकर में मैंने दो चम्मच ऑयल ऐड किया है, कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हैं। इसको हम गर्म कर लेंगे और फिर आधा छोटा चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है और एक छोटा चम्मच मैंने अजवाइन का डाला है। इन दोनों को डाल के हम ज़रा सा तड़का लेते हैं और फिर हींग डाल लेते हैं। अगर आपके पास पाउडर वाली हींग है तो वन फोर्थ टी स्पून आप इसमें ऐड करिएगा। मेरे पास क्योंकि मोटी वाली हींग है तो मैं उसका छोटा सा टुकड़ा इसमें डाल दूंगी और फिर इसको ज़रा सा फ्राई करके, क्योंकि उसका असर सारा तेल में चला जाता है, तो उस जो छोटा सा टुकड़ा हमने डाला है उसको निकाल लेंगे बाहर, क्योंकि ऐसे मुंह में आएगा तो फिर अच्छा नहीं लगेगा। ये देखिए, ये छोटा सा टुकड़ा मैं डाल दे रही हूँ। अरबी की जो बादी वाली तसीर होती है ना, उसका इंतज़ाम हो जाएगा। हमने अदरक, लहसुन और हींग डाल दी है तो ये डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगी। ये देखिए, जीरा और अजवाइन भुन गई है और हींग भी भुन गई है। तो अब हम इसको डिस्कार्ड कर देते हैं।
इसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें प्याज, लहसुन और अदरक और उसको लो मीडियम फ्लेम पे हम जब तक भूनेंगे जब तक कि वो अच्छा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। प्याज डाल लेने के बाद थोड़ा सा नमक डाल देने से वो जल्दी कुक हो जाता है। तो प्याज मिक्स करके तेल में टॉस करके फिर हम उसमें नमक डाल देंगे एक चम्मच और फिर उसको भूनते जाएंगे जब तक कि वो गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता अच्छा, क्योंकि हमारी जो सब्जी का टेस्ट है वो इस पर काफ़ी हद तक डिपेंड करता है कि हम मसाले को कैसे भूनते हैं। उसी चॉपर में मैंने टमाटर और हरी मिर्च डाल के चॉप कर ली है। आप चाहें तो उसको ग्रेट करके या फिर प्यूरी बना के भी ले सकते हैं। अब हम टमाटर ऐड कर देते हैं क्योंकि प्याज हमारा अच्छे से भुन गया है, तेल भी अलग हो गया है। तो टमाटर डाल के फिर हम बाकी की सीजनिंग ऐड करेंगे, क्योंकि टमाटर डाल देने के बाद फिर हम नमक ऐड करते हैं ताकि वो अच्छे से पक जाए टमाटर और तेल जल्दी से अलग हो जाए। तब आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा, क्योंकि हमने पहले भी नमक डाला है तो ध्यान से डालिएगा। धनिया पाउडर डाला मैंने थोड़ा और फिर हल्दी पाउडर डाल दी है और फिर देगी मिर्च डाल देंगे हम ताकि इस सब्ज़ी का कलर और अच्छा आ जाए। और हमने हरी मिर्च भी ऐड करी है तो इसलिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही देगी मिर्च ऐड करिएगा। तीखी कम होती है लेकिन इससे कलर अच्छा आ जाता है। अब सारे मसालों को मिक्स करके हम भून लेंगे जब तक कि तेल अलग नहीं हो जाए। फिर हमने जो अरबी जिसमें हमने नमक लगा के पानी डाल के रख दिया था उसको अच्छी तरह से दो तीन बार पानी में मलमल के धो लेने के बाद मसाले में ऐड कर लेते हैं और फिर हम इसको दो मिनट के लिए ऐसे ही भूनेंगे बिना पानी ऐड करे। ऐसा भून लेने से इसमें जो लेस होती है वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। दो मिनट भून लेने के बाद ये सब्ज़ी tasty भी बनती है और फिर इसमें हम पानी ऐड करेंगे। मैंने तकरीबन एक गिलास पानी ऐड करा है। आप अपने कंसिस्टेंसी जैसी आपको चाहिए, थिक चाहिए या थिन चाहिए, उसके अकॉर्डिंग पानी ऐड करिए, उसको अच्छा सा मिक्स दीजिए और फिर आप प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाइए, विसल लगा के उसको एक विसल आने का वेट करिए, क्योंकि ये सब्ज़ी बहुत जल्दी नरम हो जाती है, बहुत जल्दी घुल जाए, ज़्यादा घुल जाए तो भी अच्छी नहीं लगती। तो एक विसल आने तक आप इसको पकाइए। देखिए कितना अच्छा इसका कलर भी आ गया है और इसकी करी का जो कंसिस्टेंसी है वो भी आप देख सकते हैं कैसी है। आपको अगर पतली चाहिए तो पा, पानी और ऐड कर सकते हैं या इसको अरबी को भी हम चेक कर लेते हैं। देखिए फोक के साथ मैं चेक कर रही हूँ तो ये ईजिली उसमें इंसर्ट हो रहा है। इसका मतलब है कि अरबी भी हमारी अच्छे से कुक हो गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हरा धनिया और गरम मसाला, एक अच्छा सा मिक्स करेंगे और परोस वो ऐड करके फिर हम इसमें इसको सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे रोटी के साथ या फिर पराठे के साथ सर्व करिए या फिर चावल के साथ भी आप सर्व कर सकते हैं।
देंगे।
तो ऐसे आप बनाइएगा ये सब्जी और अपनी feedback मुझे ज़रूर दीजिएगा। Please like, share and subscribe my channel for tasty, healthy, nutritious, easy, quick, interesting and exotic recipes. Thank you for watching.